जहानाबाद घोसी रोड में बैरागी बाग गाउं के समीब ग्रामीनों ने घंटो किया सणक जाम बिजली बोट के अधिकारियों पर लगाया मनमानी करने का अरोब ग्रामीनों ने कहा वे वज़या दर्ज किराई गई बिजली चोरी की प्राथमी की एक मंचरे युवक ने अथलेटिक्स खिलाली को बूरी तरफ पीट कर किया खायल जहानाबाद रेल्वेय स्टेशन केंपस में हुई घटना गिरपतार युवक ने पुलिस के समक्ष स्विकार किया अपना अपराथ सदर अस्पताल में पिली तड़की का होरा इलाज जहानाबाद नगर परिशत शितर के बैरागी बाग के ग्रामीनों ने जहानाबाद घोसी रोट को गाउं के समीब जाम कर प्रदर्शन किया ग्रामीनों ने यह अंदुलन किया बिजली बोड के अधिकारियों और करमचारियों के बिरोध में आरूप लगाया गया है कि अधिकारी और करमचारी मनमानी कर गाउं के एक दर्जन लोगों पर बिजली चोरी करने का मुकदमा दर्ज कर दिया है सनक जाम में गाउं की कई महिलाएं और बैचे भी सामिल थे जो बिजली बोड और जहानावाद जिला प्रशासन के बिरोद में नारे लगा रहे थे दरसल बैरागी बाग के एक दर्जन लोगों पर नाजायज धंक से बिजली जलाने का आरूप लगाते हुए नगर थाने में प्राथमी की दर्ज कराई गई है इधर ग्रामीन बिजली बोड के अधिकारियों के इस कारवाई से खफा हो गए और उतर गए सनक पर लोगों ने जहानावाद घोसी रोट को बैरागी बाग के समीब घंटों जाम कर दिया जिससे सनक के दोनों तरफ बाहनों की लंबी कतार लग गई सनक जाम में समी लोगों का कहना है कि बिजली बोड के अधिकारी और करमचारी गाउं में आए और लोगों का नाम पता पूछ कर चले गए कहीं चेकिंग मी नहीं की किसी के घर से कोई तार वगएरे भी बरामन नहीं हुआ और सिधे मुकदमा दर्ज कर दिया ग्रामीन दर्ज मुकदमे को बापस लेने की मांग कर रहे थे चंदन मिस्रा आजकल जहनावाद सबसे बड़ी बात ही है कि जो हम लोगों को यहां जो आए हैं ने किसी के हां तार पकले हैं इन नहीं कि नहीं कि अग्राइन करें कि जहां तक बात है कि कोई इविडियंस नहीं साहज ले गए यहां से यह विडिय को सारे ऑश्टाप के पास जहानाबाद सदर अस्पताल में भरती इस यूबती का नाम है कुमारी अस्वनी राज यह यूबती एथलेटिक्स की खिलाली है इसे एक मन चले यूबक ने जहानाबाद रेलवे स्टेशन केंपस के दक्षिनी गेट के समीट इतनी बेरहमी से पिटाई कर दी कि इसे इलाज के लिए अस्पताल में भरती कराना पड़ा पता चला कि पीटने वाला यूबक इस यूबती के पीछे कई दीनों से लगा हुआ था पॉलिस ने त्वालित कारवाई करते हुए पिटाई करने वाले यूबक नितिस कुमार को गिरपतार कर लिया है गिरपतार यूबक रेलवे कॉलिनी का निवासी है इसने अपना अपराध भी स्विकार कर लिया है पिडित लड़की अस्टेशन के समीप ही पुरानी बिजली कॉलिनी में अपनी मा के साथ किराय के मकान में रहती है घटना साम करीब 6 वजे की है यूबती गया से ट्रेन पर सवार हुई थी और जहानाबाद अस्टेशन पर उतर कर अपने घर जा रही थी उसी दोरान यूबक नितीश ने इसे घेर लिया और बेरहमी से पिटाई कर जखमी कर भाग निकला थोड़ा होश आने पर यूबती ने बताया कि पुर्व में भी यह यूबक उसके साथ शेड़ खाने किया था लेकिन वह पीछा कर रहा था यह उसे आवहास नहीं था जहानाबाद जी आरपी के प्रभारी गजंदर कुमार ने सदर अस्पताल में जाकर पिडित लड़की का वयान लिया और रेल थाने में प्राथमे की धर्च की चंदन मिस्रा आज कल जहानाबाद अंधेरा तुलाता हम सोचे यह है असे हां से माले था सर किया से आ रही है और चार बज़े वाली ट्रेंस से ता हम को फोन की कि मम्मी हम चार बज़े वाली सा रहे है तो हम बोली कि आ रहा है तो हम लाए इसको रिशीव करने तो यह साइड पलेट खार हम के पास से उपतर के चल आई और हम उसको उधर ढूंडने लगें तब फिर देखे कि नहीं हो आगे चल गई डेरा में तब आए ना तो देखे कि पुड़ा काफी भीड लगा है हम सचे कि इसी तर चल गए तो फिर लगाना कि आए देखे कि मेरी बेटी रो रही है इसको सारा क्रेंस कैंट्री जो हुआ था ना उसमें आई थी ठाट आई थी और फिर लंबा दावड होता है उपाट का दिक है आउक्त महिला जुल लड़किया है अस्विनी राज ये अस्पताल में भरती थी जहां हमने उताजा करके फर्द्वियान लिया है नहीं पताया क कि यह पटना से अगया से क्रिय बेच्छे वजे यहां प्लेटफॉर्म पर उतरी और इनकी महां आगे बढ़ गई थी यह पीछे रह गई थी और जहां पर गटना के बारें बतारी वहां पर पहुंची तो एक लड़का अचाने कि इनको मार कर दिया बहुत बुरी तरह से म बिना किसी बाता है नहीं चेड़ चाड़ का तो बात नहीं उसके मार के आगे जैसे बाकी सब जगास ही पता है लड़की अभी थोड़ी गंभीर टाइप से गंभीर है तो पेट में उसका कुछ दर्द वर्द है पेन हो रहा है तो पच्छना पीम से इस रेफर कर देंगे जादू कोई तंतरमंत्र नहीं बलकि एक रहस्में अहसास है यह एक तक्निकी कला है जिसका ग्यान प्राप्त कर कोई भी वेक्ति जादू के खेल का प्रदर्षन कर सकता है यह कहना है जादूगर संकर समराद का जहानावाद के घटकन गाउं के ही मूल लिवासी जादूगर संकर समराद इस शहर में दूसरी बार अपनी जादूई कला का प्रदर्शन कर जिले के लोगों का मनुरंजन करने आये हैं इनका सो जहानावाद टाउन हॉल में 29 नमंबर से होगा साम पाँच बजे बिहार सरकार के मंतरी जीतन राम मांजी इसका उधगाटन करने वाले हैं उधगाटन समारोह में जीला परिशत की अध्यक्ष संगीता देवी को मुख एतिती के रूप में आमंतरित किया गया है उधगाटन के पुर्व जादूगर संकर समराट ने मीडिया से बाचित करते हुए कहा कि जादूई साम में रहस्मी सफर में जहानाबाद के लोग का हम सफर बनना उनके लिए गौरव की बात होगी चांदन आजकल जहानाबाद जैसे कि लाइट टीवी चलती पंखा से इनसान को आरपार होना फ्लाइंग वाक्स पलब जपकते कार गायब इस तरह से कई ऐसे आइटम में जो दर्सकों को बिल्कुल प्रवाइद करेगा और जादूसों में जो गेट अप और शेट अप उस चीज को भी चेंग किया गया मोडर्न रूप से डिश्टर लाइट, डिश्टर साउंड, सारी विधिवस्ता को कमप्टराइज किया गया तक यह को दसको को पुल्रूप से मरन रूंजण हमारे जादू के माधयम से मिल सके बहुत गर होती हैं अपने जिले में जादूसों करने के बाद, अपने एक्टम को दिखाने के बाद और अपने जिला वास्यों को ये संदेश देना चाहेंगे ज़ानाबाद घोसी रोड में बैरागी बाग गाउंक एक समीब ग्रामीनों ने घंटो किया सणक जाम बिजली बोट के अधिकारियों पर लगाया मनमानी करने का अरोग ग्रामीनों ने कहा वे वज़ा दर्ज कराई गई बिजली चोरी की प्रात्मी की एक मंचरे युवक ने अथलेटिक्स खिलाली को बूरी तरफ पीट कर किया खायल जहानाबाद रेलवेय स्टेशन केंपस में हुई घटना गिरपतार युवक ने पुलिस के समक्च स्विकार किया अपना अपराद सदर अस्पताल में पिड़ी तर्की का होरा इलाज जादू का खेल दिखाने जहानाबाद में दूसरी बार आए जादूगर संकर समराठ टाउन हॉल में 29 नमबर से होगा जादूई कला का प्रदर्शन मंत्री जीतन रा मांजी करेगे उधगाटन